नमस्कार दोस्तों, जैन कुकिंग बेकिंग क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं Meena Jain. Free online eggless baking class में हमने फ़र्स्ट डे देखा था कौन से टूल्स की ज़रूरत है हमें, सेकेंड डे देखा था हमें कौन से इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत है और आज से हम शुरू कर रहे हैं ये बढ़िया के, केक स्पंज। और ये देखिए कितना सुपर सॉफ्ट बना हुआ है ये और कितना बढ़िया बना है। तो ये परफेक्ट मेज़रमेंट से बना है, हंड्रेड परसेंट बिगड़ने का कोई चांस नहीं है। तो आप देखिए हमें शुरुआत में सबसे पहले क्या करना है। तो हमने गैस ऑन किया है, एक कढ़ाई ली है, ये बारह इंच की कढ़ाई है और इसमें मैंने थोड़ा नमक डाला है। ये नमक मैं कई बार यूज़ कर चुकी हूँ और इसे फैला दिया है और इसमें एक रिंग रख दी है। आप कोई सी भी रिंग रख सकते हैं, अगर रिंग नहीं है आपके पास तो एक छोटी कटोरी या प्लेट भी रख सकते हैं। और इसे ढक दिया है और मीडियम फ्लेम पर इसे 10 से 12 मिनट तक हम प्री हीट कर लेंगे। इसी तरह आप कुकर भी ले सकते हैं और कुकर को भी कर सकते हैं। और ये मैंने छः इंच का केक टिन लिया है और इसमें ये बटर पेपर लगा रही हूँ। इसे इस तरह से हम बटर पेपर को काट लेंगे। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो आप कोई भी प्लेन पेपर ले सकते हैं और इस तरह से गोलाई में काट लेंगे, मेजर कर लेंगे। और ये देख रहे हैं आप इस तरह से, या इसे पेपर पर रखकर पेन से निशान लगाकर भी आप काट सकते हैं। इस तरह से गोलाई में काटने के बाद हम इसे अंदर रख लेंगे। इससे हमारा केक स्पंज नीचे चिपकेगा नहीं और बहुत अच्छे से बेक होगा। तो अब हम ये केक टिन में पहले ऑयल से ग्रीस करेंगे। आधा चम्मच हमने ऑयल लिया है और सब ब्रश से चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे। अच्छे से फैलाएं ताकि हमारा केक कहीं से भी चिपके नहीं और निकालते वक्त टूटे नहीं। हमने इस चारों तरफ अच्छे से लगा दिया है। अगर आपके पास बटर पेपर और ये नहीं है और अगर पेपर नहीं लगाना चाह रहे हैं आप तो मैदे से डस्ट भी करें, थोड़ा सा सूखा मैदा लेके ये तेल के ऊपर छिड़क दें। ये हमने बटर पेपर को इसके अंदर सेट कर दिया है और ऊपर से भी ये हम थोड़ा ऑयल वाला ब्रश घुमा देंगे ताकि हमारा अच्छे से केक निकल जाए।
जब भी आप केक बनाएं, सभी सामग्री एक साथ इकट्ठा कर लें, एक जगह रख लें और सभी सामग्री रूम टेम्परेचर पर होना चाहिए। तो ये देखते हैं हम, हमें चाहिए यहाँ पर 1 कप मैदा, हाफ कप पीसी हुई चीनी, ये घर की पीसी हुई चीनी है, 1/3 मिल्क पाउडर, 1/4 ऑयल, ये ऑर्डरलेस ऑयल है, कोई फ्लेवर वाला नहीं है, हाफ कप दूध, ज़रूरत के हिसाब से एक चम्मच और हम लग सकता है हमें, 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर, हाफ टीस्पून बेकिंग सोडा, वनीला एसेंस और या विनेगर। तो सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और उसमें ये आधा कप यानी 100 एम एल दूध लेंगे और 1 टेबलस्पून विनेगर डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और 10 मिनट के लिए हम इसे ढककर अलग रख देते हैं ताकि इसमें थोड़ा सा कर्डल हो जाए। ये थोड़ा सा फट जाता है और इससे हमारा केक बहुत ही अच्छा फूलता है। ये नॉर्मल टेम्परेचर का दूध है। अब हम एक बाउल लेते हैं और ये सभी ड्राई इंग्रेडिएंट्स इसमें मिक्स कर लेते हैं, अच्छे से छान लेते हैं। हमने 1 कप मैदा यानी 120 ग्राम हमने मैदा लिया है और आधा कप घर की पीसी हुई चीनी ली है यानी 80 ग्राम हमने शक्कर ली है इसमें। 1/3 मिल्क पाउडर या 40 ग्राम मिल्क पाउडर लिया है और 1 टीस्पून बेकिंग पाउडर यानी 6 ग्राम हमने बेकिंग पाउडर लिया है और हाफ टीस्पून बेकिंग सोडा या 4 ग्राम बेकिंग सोडा लिया हमने और सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अच्छे से छान लेते हैं। अगर आप बिगनर्स हैं तो इसे 2 से 3 बार छान लें ताकि सभी सामग्री हमारी अच्छे से मिक्स हो जाए और हमारा केक इवनली बेक हो, कहीं से फूले नहीं कम, कहीं से फटे नहीं और बहुत अच्छे से बेक हो। तो हम इस तरह से 2 से 3 बार छान लेंगे। इससे एरेशन अच्छा होता है और हमारा केक अच्छे से फूलता है। अब हम ये दूध वाला मिक्सचर लेते हैं और इसमें ये देखते हैं कि ये थोड़ा सा कर्डल हो गया है हमारा और इसमें पचास एम एल हम इसमें ये ऑयल डाल देते हैं। ये ऑर्डरलेस ऑयल है, सनफ्लावर ले सकते हैं आप या कोई भी रिफाइंड ऑयल लें, फ्लेवर वाले नहीं लें। और अच्छे से मिक्स किया अब हमने। इसमें अब हम धीरे धीरे ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स मिला लेते हैं। 2 से 3 बैच में हम इसे मिला लेंगे ताकि लम्स नहीं आए। धीरे धीरे करके ये अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं।
ये देखिए, आगे मैं आपसे कई ट्रिक्स शेयर करूंगी कि हमारा केक क्यों ऊपर से फट जाता है, अंदर क्यों बैठ जाता है, क्यों टूट जाता है निकालते वक्त। इसलिए प्लीज़ वीडियो को पूरा देखें। ये हमने दो से तीन बैच में पूरा मिक्स कर लिया है अच्छे से। और इसमें अब हम आधा चम्मच यानी हाफ टी स्पून हम वनीला एसेंस डालेंगे। आप जो फ्लेवर का बनाना चाहें वो एसेंस डाल दें। आप यहाँ पर किसी कलर का यूज़ करना चाहें तो कलर भी डाल सकते हैं। आप देख रहे हैं अभी हमारा बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, टुकड़ों टुकड़ों में गिर रहा है। तो हमें यहाँ पर एक टेबल स्पून दूध की ज़रूरत और है। हम इसमें एक टेबल स्पून दूध और डालेंगे। तो ये देखिए आप, हमने वनीला एसेंस डाल दिया है और ये हमारा थोड़ा सा बैटर गाढ़ा है। मैदे की क्वालिटी पर डिपेंड करता है ये, एक से दो चम्मच आपका कम ज़्यादा हो सकता है। कोई मैदा कम सोखता है और कोई मैदा ज़्यादा सोखता है। आप मैदे की जगह यहाँ पर आटे का यूज़ भी कर सकते हैं। ये देखिए अब हमारी परफेक्ट कंसिस्टेंसी आ गई है। और अब हम इसे जो टीन हमने तैयार किया था उसमें डाल देते हैं। ये देखिए रिबन कंसिस्टेंसी है ये हमारी, ये रिबन की तरह गिर रहा है और हमने इसमें सब पूरा बैटर डाल दिया है और लेवल कर दिया है और अच्छे से इसे एक से दो बार टेप कर लेंगे। और ये जो कढ़ाई हमने शुरुआत में गरम करने के लिए रखी थी उसमें हम ये रख देते हैं। अब हम इसे ढक कर 30 से 35 मिनट बेक करेंगे। दो से पाँच मिनट आपके गैस की फ्लेम पर डिपेंड करता है कि और ये बर्तन पर डिपेंड करता है कि कौन सा बर्तन है, तो इसलिए दो से पाँच मिनट का अंतर आ सकता है। ये मैंने 35 मिनट के बाद इसे खोला है और देख रही हूँ ये परफेक्ट बेक हुआ है। इसे स्टिक से हम इसे चेक कर लेंगे कि अगर स्टिक साफ़ निकलती है तो हमारा केक परफेक्ट बेक हुआ है। अब मैंने इसे कढ़ाई से निकाल लिया है और ठंडा कर लेते हैं। आप देख रहे हैं कि इसकी साइड पूरी छोड़ दी है इसने, टिन ने, मतलब हमारा केक परफेक्ट बेक हुआ है। ठंडा करने के बाद हम इसे थोड़ी सी साइड छुड़ा लेंगे और हमेशा केक को ठंडा करके निकालें, अगर गरम-गरम आप निकालेंगे तो ये बिखर जाएगा, इसलिए ठंडा करने के बाद इसे टिन से बाहर करें। आप देख रहे हैं कितना बढ़िया बेक हुआ हमारा, एकदम इवन बेक हुआ है, कहीं से भी क्रैक्स नहीं आए हैं और साइड से भी एकदम ये जालीदार बना है। तो चलिए इसे हम कट करके देखते हैं कि अंदर से हमारा केक कैसा है। पीछे से भी अच्छा कलर आया है, चारों तरफ से बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है, एकदम गोल्डन कलर आया है। तो आइए हम इसे कट करके देखते हैं कि अंदर से ये कैसा है। ये हम इसे थोड़ा सा प्रेस कर रहे हैं, ये वापस उठ के आ रहा है, मतलब हमारा अंदर से पूरा बेक हो गया है, अच्छा जालीदार बना है। तो इसकी ये पहचान होती है। तो आप देख रहे हैं, अब हम इसे कट करते हैं। आप इसे लेयर में भी काट सकते हैं और इसे ट्रायंगल में भी काटेंगे हम इसे। इसे हमेशा ऐसे झिकझिक करके काटें तो ये अच्छे से कटेगा। कभी भी एकदम से हम इसे नहीं काटेंगे, हमेशा धीरे-धीरे इसे झिकझिक से काटेंगे। ये देखिए कैसा बना है अंदर से, देखते हैं। वाह, बहुत ही बढ़िया, एकदम जालीदार बना है। ये हम इसे प्रेस कर रहे हैं, उठ के आ रहा है, मतलब एकदम अच्छे से बेक हुआ है, ये पूरी तरह पक गया है और हमारा बिखर भी नहीं रहा है, ब्रेड क्रम्ब भी नहीं आ रहे हैं इस पर। ये देखिए चारों तरफ से बहुत ही अच्छा। अब हम इसे स्लाइस में भी काट के देखते हैं। ये हम इसे स्लाइस करते हैं। ये इस तरह से आप झिकझिक झिकझिक करते हुए आगे पीछे चाकू को करते हुए कट करेंगे। ये देखिए बहुत ही बढ़िया स्लाइस निकली है, कहीं से भी बिखर नहीं रहा है, टूट नहीं रहा है और पूरी तरह अच्छे से बेक हुआ है। तो ये आती है टिप्स एंड ट्रिक्स की। तो अगर आपका केक ऊपर से फट रहा है तो समझना आपका टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा है, कम टेम्परेचर पे बेक करें। अगर नीचे बैठ गया है, बीच में गड्ढा हो गया है, तो समझना हमारा केक बैटर, अ, पतला हो गया है। और इस तरह से आप, अ, हमेशा सही नाप से बनाएंगे तो बहुत ही बढ़िया केक बनेगा आपका।